हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो आवर यूटूब चैनल तैयारी एक्जाम की सबसे पहले आप तो पहुंचे तो आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्रग्जीत और समाज जिनके लेखक है नावर सी उसमें व्रोग पर इच्छा हूँ प्योंकि मैं तो पूर्ण तथे देखने वारे हैं एक्जाम की दिष्टिकों से बहुत ही महतोपूर्ण है प्रस्न है नावर सी का जन कब हुआ था तो उत्तर हो जाएगा 28 जुलाई 1927 इस वी को आगे का यहाँ पर प्रश्न आता है नावर सी का जन मस्थान कहां है तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर जियनपूर वारे नसी उत्तर प्रदेश में ठीक है आगे का प्रश्न आता है नावर सी के माता पिता का क्या नाम है उत्तर हो जाएगा बागेश्वरी देवी एवं नागर सी जो की एक सिच्छक थे उनके पिता ठीक है और माता के नाम बागिश्वरी देवी आगे का प्रशना आता है नावर से के सिच्छा के विशाय में आप क्या जानते हैं तो उत्र हो जागा यहां पे रात में आवाजपूर एवं खमालपूर उत्र प्रदेश के गाउं में और हाई अस्कूल किये थे हिवेट छेत्रिये अस्कूल बनारस इंटर उधे प्रताफ कॉलेज बनारस बीए और एमे बी एच यू से क्रमस उन्चास इवं उनिसो इक्यावन में किये आगे आता है यहां पे पी एच डी बी एच यू में प्रिथिवी राज रासो की भासा विसे पर उनिसो चपन में किये ठीके आगे कहें आप प्रशन आता है नावर सिह के ब्रिति यानि के पेशा के बारे में आप क्या जानते हैं उत्र में आप लोग लिखेंगे 1963 में 80 हिंदू विस्व विद्याले में औ अस्थाई ब्याख्याता 1969 में सागर विष्व विद्याले में असिस्टेंट प्रोफेसर 1965 तक बनारास में रहकर स्वतंतर लिखन जन्योग सापताहिक तिली में संपादक और राजकमर प्रकाषन में सहरित सलाहकार भी रहें 1967 में अलोचना, 83 का संपादन, 1970 में जोधिपूर, विशुविद्याले, राजस्थान में हिंदी विभाग की अध्यच पदपर, प्रोफेसर के रूप में नियुक्त, आगे है 1974 में कुछ समय तक कनहया लाल, मानिक लाल, मुनसी हिंदी विद्यापिट आगरा के विदेशक, 1994 में ही जवाहर लान नहरुविशुविद्याले, दिल्ली के भार्थी भासा केंद्र में हिंदी के प्रोफेसर के पदपर, नियुक्ती, 1987 में JNU से सिवा मुक्ती, आगे है पुना, अगले पांच बर्सों के लिए वही पुनर नियुक्ती, 1993 सिच्यानमे तक राजा राम मोहन राय, लाब्रेरी, फांडेशन की अध्यच, सम्प्रतिक बात करें तो आलोजना, प्रेमासी के प्रधान संपादक रहे थे, और आगे हैं पर प्रशन आता है, नावर सिंग को कौन से सम्माल मिले हैं, उतर हो जाएगा 1971 में, कविता के नए प्रतिमाल पर साहित अकादमी पुरसकार मिला है, यहाँ पे अब आता है एक प्रशन, जो की है, नावर सिंग की कृतियां कौन कौन से हैं लिखें, यहाँ पे देखें लिखा जा चुका है, बकलम खुद, जो की व्यक्ति व्यंजक ललित निवंध है, हिंदी के विकास में अपभ्रस का योग, आधुनिक साहित की प्रवितियां, सायावाद, प्रिथिवी राजरासों की भासा, इतिहास और आलोजना, कहानी, नई कहानी, कविता के नए प्रतिमाल, दूसरी परंप परा की पोज, वाद, विवाद, संवाद, आलोजना, कहना न होगा, साचातकारों का संग्रह, आलोजक के मुख से, व्याख्यानों का संग्रह, एवं अनेक संपादित, पुस्तके, यहाँ पे एक मुखी बिंदु है, साहित की अधिरिक, इतिहास, दर्सन, राजनीती, सास्र, आदि, अनेक विशयों का अंतरा नुशास, नात्मक, अधेयन, नामवर सिह ने किया है, आगे है यहाँ पे, नामवर सिह पेसे से हिंदी प्राध्यापक की रूप में वियाचारी हजारी प्रसाद्युवेदी के सिसे रह चुके हैं, नेश्ट है, नामवर सिह को हिं सूत निबंध, प्रगीत और समाज, उनकी आलोईशनात्मक निबंधों की पुष्टक, वाद विवाद संबाद से लिया गया और ये बात आपको हियाद रखनी है, ठीक है, अब देखिए, हम लोग आ चुके हैं, इसके प्रश्न उत्तर की ओर, पाठ्यनों, प्रगीत और स तुकल के कावे आदर्स क्या थे, पाठ की आधार पर अस्पष्ट करें, तो उत्तर हो जागा यहाँ पे, आचारी राम चंडर, तुकल के कावे सिधान के आदर्स प्रबंध कावे थे, प्रबंध कावे में मानव जीवन का पूर्ण ग्रिश्य होता है, उसमें घटनाओं क संबन स्रिंखला और पभावे क्रम से ठीक ठीक निर्वाह के साथ रिदय को असपर्स करने वाले उसे नावा भावो को रसाफ़क अनुभव कराने वाले प्रसंग होते हैं, आगे है यहाँ पे, यही नहीं प्रबंध कावे में राश्ट्रिय प्रेम, जाती भावना, धर्म प्रेम या आदर्स जीवन की प्रेणा देना ही उसका उद्देश्य होता है, उसके आगे है प्रबंध कावे की कथा चुकी यह थार्थ जीवन पर आधारित होती है, इससे उसमें असंभव और कालपनी कथा का चमतकार नहीं, बल्कि यह थार्थ जीवन के विविद सौभाविक और और चुत्यपूर्ण सितरन होता है, सुकल को सूर सागर इसलिए परिस्तिमित लगा चुकी हुआ गीती कावे हैं, आधोनी कविता से उन्हें सिकायत थी कि कला के लिए ये पुकार के कारण यूरोप में प्रगीत मुक्तको कहीं चलन अधिक देखकर यहां भी उसी का जमाना यह बता कर कहा जाने लगा कि अब आसी लंबी कविताय पढ़ने की किसी को फूर्सत कहां जिन में कुछ धती बृत्त भी मिला रहता हो, देखे आपको इसमें बहुत सारे बर्ड कुछ है से मिलेंगे, जिसका मतलब आपको सब्दार्थ में मिलेंगे, तो जाने वाले प्रसंगों या आख्यानों की उद्भावना बंद सी हो गई, इसलिए जो ही प्रसाद की तेर सिह का सस्त्र समर्पन, पोथोला की प्रतिध्वनी प्रलाई की छाया तथा, कामाईनी और निराला की राम की सक्षी पूजा तथा, तो उसे दास के कावित सामने आ बहुत ही महतवपून क्यूश्चन है, इसको आप लोग ध्यान से देखेंगे, उत्तर हो जाएगा कला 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 के लिए, सिधान का अर्थ है कि कला लोगों में कलात्मक्ता का भाव उत्परन करने के लिए है, इसके द्वारा रस एवं माधोरी की अनुभूती होती है, इसलि की पुर्सत किसी के पास नहीं है, ऐसे कविताएं जिसमें कुछ ऐसा वैसा मीला रहता है, उभाव होती है, विसोध कावे की सामागरिया ही कविता का आनंद दे सकती है, यह केवल प्रगीत मुक्तपों से ही संभब है, प्रशन संख्या 3 आता है यहां पे, प्रगीत को आप प्रगीत कावे की कोटी में आती है, प्रगीत धर्मी कविताएं ना तो समाजिक यह थार्ट की अभिव्यक्ति के लिए पर्याप्त समझी जाती है, ना उनसे इसकी अपेच्छा की जाती है, आधुनिक हिंदी कविता में गीती और मुक्तप के मिश्रम से मूतन भाव भूम पर जो गीत लिखे जाते हैं उन्हें ही प्रगति की संग्या दी जाती है, समाने समझ के नुसार प्रगीत धर्मी कविताएं नितांत, व्यक्तिक और आत्म परक अनुबूतियों की अभिव्यक्ति मात्र है, यह समाने धार्ना है, इसके विपरित अब कुछ लोगों द्वा यह भी कहा जानने लगा कि अब ऐसी लंबी कविताएं जिसमें इतिबृत भी मिला रहता है, इन्हें पढ़ने तथा सुनने की किसी को फूर्सत कहां है और थात नहीं है, प्रश्न संख्या चार आता है यहां पर बस्तु परक नाटि धर्मी कविताओं से क्या तात पर रहे है आत्म परक प्रगित और नाटि धर्मी कविताओं की यह थार्थ व्यंजणा में क्या अंतर है यह एक्जामिक द्रिश्टिकोस भोतिमात वुपूर्ण उतर हो जाएगा वस्तु परक नाटि धर्मी कविताओं में जीवन के समगर सित्र उपस्तित हो जाते हैं वस्तु त कि लंबी रचनाएं वस्तु परक है परन्तु आत्म संगर्स ज्यादा मुख्रित है यह कविताओं अपने रचना विन्यास में प्रगित धर्मी है किसी किसी में तो नाट की रूप के बावजूद कावे भूमी मुख्यत प्रगित भूमी है कहीं नाट की एकालाग मिलता है तो कहीं पूनता सुध प्रगित जैसे सहर स्विकारा है अधवा मैं तुम लोगों से दूर हूँ जैसा कि मुक्ती बोध प्यम लिखते हैं कि नीस अंदे उसमें कथा केवल आभास है नाट की एकालाग मरी चीका है वह विस्तु आत्मगत कावे है जहां नाट की एकालाग म जहां नाट की आता है वहां वस्तु तह भावों की गति मैता है क्योंकि वहां जीवन या थार्त केवल भाव बनकर प्रस्तूत होता है इस प्रकार यह आत्मपरक्त अधवा भाव मैता किसी कवी की सीमा नहीं बलकी सकती है जो उसकी प्रते कविता को गति और उर्जा करें उत्तर हो जाएगा यहां प्रगीत वे कविताय हैं जिनें अक्सर माना जाता है यह कविताय सिधे सिधे समाजिक न होकर अपने व्यक्तिक्ता और आत्म प्रग्ता की कारण लिरिक अथवा प्रगीत कावे की कोटी में आती है गीति कावे गीत सैली का नवेतम विकास है प सामाजिक के अथार्थ की अभिव्यक्ति के लिए पर्याप्त समझी जाती है ना उनसे इसकी अपेच्छा की जाती है क्योंकि सामराज्य समझ के अनुसार वे अंततह नितात व्यक्तिक और आत्मपरक अनुभूतियों की अभिव्यक्ति मात्र है परंतु ठाया वादी काल में प्रसाद की सेर सिह का सस्त्र समर्पन पेठोला की प्रतिध्वनी प्रलाई की छाया तथा कामाईनी और निराला की राम की सक्ति पूजा तो उसी दास जैसे आख्याना कावे इस मिथा को तोड़ते हुए प्रगीतों की अलग पोटी विक्सित करते हैं आगे मुक्ति बोध नागारजुन, समसेथ, बहादूर सिंह के प्रगीत बदोपूर अस्थान रखते हैं आगे है यहाँ पे मुक्ति बोध के यहाँ प्रगीत, वस्तु परक, नाटे धर्मी कविताओं के रूप में है जो आत्म परक है आत्म संघर्ष से उपजी है जिन में सामाजिक भी नहीं थै यह नई कविता के अंदर आत्म परक कविताओं की आसी प्रवल प्रविर्ती थी जो यहाँ तो समाज निर्पेच थी या फिर जिसकी समाजिक अर्थवत्ता व सिमित थी परेंतु इन में जीवन या थार्थ भाव वनकर प्रस्तूत होता है प्रिलोचन ने वर्नात्म कविताओं के बावजूद ज्यादतर सोनेट और गीत ही लिखे हैं कहने के लिए तो यह प्रगीत हैं लेकिन जीव जगत और प्रकेरती के जितने रंग बिख्रय प्रिलोचन के कावे संसार में मिलते हैं वे अन्यत्र दूरलब है प्रगीतों में मित कथन में अति कथा से प्रश्न साख्याट 6 आता है आधुनिक प्रगित कावे किन अर्थों में भक्ति कावे से भिन एवं गुप्ति जी आधी के प्रबंध कावे से विश्च्ट है किया आप आलोचक से सहमत हैं अपने विचार दें उत्तर हो जाएगा आधुनिक प्रगित कावे में भी प्रबंध कावे कि भाति जीवन के सारे चित्प पीचे जाते हैं मुक्ति बोध, प्रसाद, निडाला, नागारजुन, समसे, इल्लामे कविताई क्रमसह, ब्रम राच्छस, पेठोला की प्रातिद्वनी, तेर सिह का, आत्म, समर्पन, तूसी दास, राम की सक्ति पूजा और आगे है यहां पे अकाल और उसके बाद इत्यादे की कविताई उदाहरन है, इन कविताऊं की खास बात यह है, कि मित कथल में अधिक अधिक सक्ति होती है, और यही बात इनमें कही गई है, प्रबंद कावे की तरह इनमें भी नाटकियता का समावे से साथ ही समाजिक संघर्ष के बदले आत्म संघर्ष मुख्रित है, आगे है यहां पे परन्तु निराला की कविता, राम की सक्ति पूजा तूसी दास में समाजिक संघर्ष के साथ आत्म संघर्ष का मिश्रित रूप है, आधोनिक यूग के प्रगेत कावे की मुख्य भाव भूमी राश्ट्रियम मुख्ति संघर्ष है, जो गुप्त के कावे में दिखलाई प करता है, इन रूमांटिक गीतों में भगति कावे जैसे तनमयता नहीं है, किन्तु आत्मयता और एंद्रियता कहीं अधिक है, गुप्त का प्रबंद कावे सीध्य सीध्य राश्ट्रिय विचारों को रखता है, और रूमांटिक प्रगेत उस यूग की चेतना को अपनी अस समाजिक्ता में ही अधिक गहराई से वानी दे रहे थे, इसलिए विस्ष्ट है, आलोचा ने जो उदाहरन निराला आधिकव्यों की कविताओं को प्रगेत के जो रूप में दिये हैं, उदाहरन इनमें सची अर्थों में समाजिक्ता छिपी है, अतह लेखा की विचार में स समाजिक संघर्थ के साथ आत्म संघर्थ भी माइने रखता है, अतह प्रगीत कावे भकती कावे से अधिक सुच्म रूप में वानी देता है, प्रशन संख्या साथ आता है यहां पे, पाविता जो कुछ कह रही है, उसे सिर्फ वही समा सकता है, जो इसके एकांकी पन में मा सुन सकता है, इस कथन का आसे असपश्ट करें साथ ही किसे उप्यक्त उधारन से अपने उत्तर की पूष्टी करें, उत्तर हो जागा यहां पे, आलोचा की द्रिश्टी में प्रगीत वैसा कावे है, जिसमें व्यक्ति का एकांकी पन जलके अथवा समाज की बिरुद, व्य व्यक्ति को स्विकार किया जाता है, जो नितांत, व्यक्ति और आत्म परक है, परन्तु योडोर एडोनों ने कहा है कि व्यक्ति अकेला है यह ठीक है, परन्तु उसका आत्म संगर्स अकेला नहीं है, उसका आत्म संगर्स समाज में प्रतिफ वलित होता है, यही कारण है कि बच्चन जैसे कभी सरल सपाथ निरासा से अलग करते हुए एक गहरी समाजिक सचाई को सच्चे और निराला आदे रक्त करता है। कभी अपने अकेले पन में समाज के बारे में सोचता है, नई प्रकिरिया द्वारा उसका निर्मान करना चाहता है। यहां व्यक्ति बना समाज जैसे सरल द्वंद का अस्थान समाज के अपने अंतर विरोधों ने ले लिया है। इसके आगे हैं व्यक्ति बाद उतना आसवस्त नहीं रहा बलकि स्वेम व्यक्ति के अंदर भी अंतर संघर्ष पैदा हुआ। बिद्रोध का अस्थान आत्म विडमना ने ले लिया। यहां समाज के उस दवाग को महसूस किया जा सकता है। जिसमें अकेले होने की विडमना के साथ उसका अंतर द्वंद उसे समाजिक्ता की प्रेड़ना देता है और कभी प्रगति वादिक हो जाता है। परिनाम अंदर से निकलकर बाहर जन्ता के पास जाना। प्रश्न संख्या आठ है। मुक्ति बोध की कविताओं पर पुनर विचार की आवशक्ता क्यों है। अलोचा के इस विसे में क्या निसकर्थ है। उत्तर हो जाएगा यहां पर आप लुक देख सकते हैं। मुक्ति बोध की कविताओं पर पुनर विचार करने की आवशक्ता इसलिए है। कि उनकी कविताओं में निस समाजिक सार्थक्ता की संभाबनाओं का पूरा-पूरा एहसास किसी को न था। नई कविता के अंदर आत्म पर कविताओं की एक आसी प्रवल प्रभीरती थी या तो समाज निर्पेश थी या फिर जिनकी समाजिक अर्थ वर्ता सिमित थी। इसलिए इन सिमित अर्थ भूमी वाली कविताओं के आधार पर निर्मित एकांगी एवं और पर्याग काविस सिधान के जारे को तोड़कर एक व्यापक काविस सिधान की अस्थापना के लिए मुक्तिवोथ की कविताओं का समवेश एतिहासिक आवशक्ता थी आगे है यहाँ पे किन्तु इनके बाद भी ऐसी अनेक आधम परक प्रगीत धर्मी खोटी कविताओं बची रहती है जो अपनी समाजिक अर्थबत्ता के खारण उस काविस सिधान को प्यापक बनाने में समर्थ है मुफ्ति बोथ की कविता रचना बिन्यास में प्रगीत धर्मी है नाटकी रूप के बावजूद कावि भूमी मुखेत है प्रगीत धर्मी है इसमें कोई सक नहीं कि उनका समुचा काविक मूलत है आतम परक है रचना बिन्यास में कहीं प्रगीत नाटकी धर्मीता है कहीं नाटकी एकालाप है कहीं नाटकी प्रगीत है और कहीं सुध प्रगीत भी है कभी से हम उसके बारे में लिखते हैं कि इसमें कथा केवल आभास है, नाटकियता केवल मरिशी का है, वह बिसुद आत्मगत कावी है जहां नाटकियता है, वह जीवन या थार्थ भाव बनकर प्रस्तूत होता या बिम्बिया बिचार बनकर कहने के आवशकता नहीं कि ये आत्मगत प्रगेत भी नाटि धर्मी लमी कविताओं के सद्रिश या थार्थ को प्रति धोनित करते हैं इस प्रकार उनकी कविताओं में नहीं सामाजिक सार्थक्ता का बोद सुभाप्ता संभबनाओं की तलास करता है जिसके लिए मुक्ति बोथ की कविताओं पर उनर विचार आवशक है प्रस्त संख्या यहां पर नो आता है त्रिलोचन और नागारजुन के प्रगीतों की विसेस्ताई क्या है पाट की आधार पर अस्पष्ट करें नावर सिहने त्रिलोचन के सौनेट वही त्रिलोचन है वह और नागारजुन की कविता तन गई रिड का उल्ले किया है ये दोनों रचनाई पाट के आसपास खंड में दी गई है उन्हें भी पढ़ते हुए अपने बिचार दे देखी हम यहाँ पर अपना बिचार दे चुके हैं आप लोग चाहें तो इसे आंसाइक की रूप में लिख सकते हैं तो यहाँ पहत्री लोचन की कविताईं किहने के लिए प्रगीत है लेकिन जीव जगत और प्रकीर्ति के जितने रंग बिरंगे चित्र प्रिलोचन के कावि संसार में मिलते हैं वे अन्यत्र दूरलव है ठीक है किन्तु इन भासवर चित्रों को अंधतह जीवन्त बनाने वाला प्रगीत नायक का एक अनूठा व्यक्तित्व है जिसका असपश्ट चित्र उस जनपत का वविहू संग्रह के उन आत्म परक सोनेटों में मिलता है इन में आत्म चित्र बस्तूत एक प्रगीत नायक की निर्व्यक्तिक पल्प स्रिष्टी है जिनसे नितात व्यक्तित्ता के बीट भी एक प्रतिनीधी चरित्र से परिचा की अनुभूती होती है आगे है यहाँ पे वही नागारजुन की बहिर मुखी आकरामक खावे प्रतिभा के बीज आत्म परक प्रगीत आत्मक अभिव्यक्ति के च्छन भी आते हैं लेकिन जब आते हैं तो उनकी विकर्टीवरता प्रगीतों के परिचित संसार का एक जटके से छिन भिन कर देती ह चाहे वह तन गईरीड जैसे फ्रेम और मंता की नितांत नीजी अनुभूती हो चाहे जेल के प्रिखंचों से सिर्टिकाय चलने वाला अनुचिंतन और अनुताप नागारजुन के कावे संसार के प्रगीत नाया का लिस्कवच फकड व्यक्तितु उनके प्रगीतों को विस करें च billion बश्री वा है वह और नाकारजुन की देन गुए कविता में अपने व्यक्तित्था में व्यस्ष्ट और समाजिक्द्था में समाने हैं कभी व्यक्तिवाती न होते हुए भी व्यक्ति विशिष्ट के प्रति जुका हुआ है आगे है यहाँ पे अपने हैसमाज suburbs से करने में कभी समाज के बहिस्कार द्वारही व्यक्ति अपनी समाजिक प्रमानित करता है और व्यक्तिवाद को Жण्म देने वाली और दयोगिक ru कánud वादी समाज व्यवस्था का पूर जोर बिरोद करते हैं कभी की मान सेु किस्तिती बदर जाती व्यक्ति बनाम समाज जैसे सरल द्वंद का अस्थान समाज के अपने अंतर विडियोधों ने ले लिया है चम व्यक्ति के अंदर के अत्तह संघर्ष को दिखलाते हैं देखिए प्रस्ण संख्या 10 आता है वीडियो अच्छा लगे तो प्रेज लाइक कर दे आप लोग क्यों कि वीडियो बनाने में हमें बहुत मियत लगता है देखिए उत्तर हम लिखे हैं आप लोग भी उत्तर लिख सकते हैं हिंदी के साहिते के दौर में कविता में एक नया उबहार पैदा होता है जिसमें कवी का अपना आत्म संघर्ष तो है ही वह समाजिक संभावनाओं की तलास भी उसमें करता है आज का कभी ना तो अपने अंदर जहाग कर देखने में संकूच करता है ना बाहर की यथार्थ का सामना करने में हिचक अंदर ना तो किसी असंदिग्ध विस्वद्रिष्टी का मजबूत खूटा गारने की जिद है और ना बाहर वेवस्था को एक विराट पाहर बनाकर आँखने की हवस वह बाहर से छोटी से छोटी वस्तो घटना आदी पर नजर रखता है और कोसस करता है कि उसे मुकामल अर्थ दिया जाए छोटी सी बात को बात में ही बहुत कुछ कह दिया जाए अब आगे है वह अपने आत्म संगहर्स की समाजिक संगहर्स बनाने की चहात है इसका उदाहरन मुक्तिवोध की कविता है नई कविता का आत्म संगहर्स उनके कवियों का आत्म संगहर्स है जो बही संगहर्स का रूप ले लेता है एक में प्रगीतात्मक्ता सिमित हुई नजर आती है तो दूसरे में प्रगीतात्मक्ता के कुछ नए आयाम उद्गाटी तो होते है इसके आगे है कभी कम ही सब्दों में बहुत कुछ कहता है जो बात कम सब्दों में कही जाती है वो गहरे अर्थ रखती है कविता का अर्थ करने पर उसके कई अस्तर धीरे धीरे खूलते जाते हैं कि दारनात से यहां कहना चाहते हैं संबंधों में कभी खटास नहीं आनी चाहिए उसमें हमेशा गर्माहट और उसकी सुंदरता बनी रहनी चाहिए हाथ की तरह गर्म और सुंदर में कभी बहुत सारे सपने संजोय हुए हैं और भविशे की अकांच्छा को मजबूती बनाए रखना चाहता है इन थोड़े से सब्दों में कभी अधिक गहरी चोट करता है अधिक बोलने से अच्छा कम बोलना है क्योंकि वह जादा प्रभावी होता है क्रश्न संख्या 11 आता है हिंदे की आधोनी कभीता की क्या विसिष्टाएं अलोचक ने बताई है उत्तर हो जाएगा हिंदे की आधोनी कभीता में नई प्रगितात मकता वह देखता है आज की कभी को Whew ना तो अपने अंदर जहां कर देखने में संकोचै ना बाहर के अथार्थ का सामना करने में ऑऽ हिं चप बाहर छोटी से छोटी घटना इस हिती बस्तु आधी पर नजर है और कोशिस से उसे अर्थ देने की इसी प्रकार बाहर की प्रकिरिया स्वरूप अंदर उठने वाली छोटी से छोटी लहर को भी पकड़ कर उसे सब्दों में बांध लेने का उच्साह है एक नए अस्तर पर कभी व्यक्तित्व अपने और समाज के बीच के रिस्ते को साधने की कोशिस कर रहा है और इस प्रकिरिया में जो व्यक्तित्व बनता दिखाई दे रहा है वह निश्य ही नए धंकी प्रगितात्मक्ता की उभार का संकेत है अब आता है यहाँ पर भासा की बात प्रश्न संक्या एक है दिये गए सब्दों से विशेशन बनाईए देखिए यहाँ पर कुछ सब्ध हैं विशेशन यहाँ बना चुके तीवरिता का हो जाएका तीवरितम समाज का समाजिक व्यक्तिक व्यक्तिक आत्मा का आत्मिये प् पीचे लिखे वाकियों से अवयों और कारण चिन्हों को अलग करें कारण के चिन्ह किस कारण के हैं यह भी बताएं कह यहां पे कहने की आवर्शक्ता नहीं कि यह आत्मपरग प्रगीत भी नाटि धर्मी लंबी कविताओं के सद्रिश ही या थार्ट को प्रतिधोनित करते है उत्र हो जाएगा इसमें अवयों हो जाएगा भी ही कारण के की संबंध कारण कारण को हो जाएगा संप्रदान कारण कारण को इस दिशा में पुनरविचार के लिए सच पूछे तो मुझे सबसे पहले प्रेड़ना स्वय मुक्ति बोथ की कावे से ही मिली उत्र हो जाएग प्रगीत के रूप में प्रायागि उसी कविता को स्युकर किया जाता है जो नितात व्यक्षिक और आत्म परको उतर हो जागा अबया अधिकरण कारगो हो जागा संप्रादान कारग घर है यहां पर एक में प्रगीतातमक्ता दूसरे में प्रगितात मक्ता के कुछ नय आयाम उदगाटित हुए उतर हो जाएगा अवेग हो जाएगा तो कारक किन हो जाएगा में अधिकरन कारक और किये हो जाएगा जो की संबंद कारक है प्रश्ण संख्या 3 आता है रचना की दृष्टी से निम्नलिक्त वाक्यों की प्रकीर्टी बताएग एवं संयूक्त वाक्यों को सरल वाक्यों में बदले गह है यहाँ पे कविता पर समाज का दवावती वृता से महसूस किया जा रहा है तो उतर हो जाएगा मिश्रवाक्य और खह है यहाँ पे यह परिवर्दन न बहुत बड़ा है न खरांतिकारी उतर हो जागा संयुक्त वाक्य और गह है यहां पर मुक्ति पोध ने सिर्फ लंबी कविता ही नहीं लिखी है उतर हो जागा संयुक्त वाक्य घह है यहाँ पे आलोचकों की दृष्टी में सचे अर्थों में प्रगी तात्मक्ता का आरम यही है जिसका आधार है समाज की विरुद व्यक्ति उतर हो जागा संयुक्त वाक्य अर्थ है यहाँ पे पिछले 5-6 वरसों से हिंदी कविता के वाता वरन में फिर कुछ परिवर्दन की लच्छन दिखाई पड़ रहे हैं उतर हो जागा संयुक्त वाक्य अब यहाँ पे है सब्द निधी नितांत का मतलब हो जागा बिल्कूल निस्क्रिति का मतलब हो जागा मुक्ति या फिशूटकारा उद्भावना का मतलब हो जागा कल्पना प्रतिमान का मतलब हो जागा मुल्य या फिर माप इतिब्रित का मतलब हो जागा त्यथे कथा सार ना साथ एक कांगी का मतलब हो जागा एक पच्छिय उद्बुधत्य क का मतलब हो जागा मालसिद जागरेती निरव्यक्ति का मतलब हो जो व्यक्तिगत्न हो बस्तु परप और कल्प सृष्टी का मतलब हो जागा Jadi ņ और यहांपे है अराण्यरोधन का मतलब हो आत्मेतर का मतलब हो जाएगा आत्म से भीन उनमेश का मतलब हो जाएगा जगना या फिर नई समझ ठीक है अब है यहाँ पे अंतर गुहावास का मतलब हो जाएगा मन की गुपा में रहना जहां कोई देख पहचान नौ सके और आगे है यहाँ पे प्रत्याव स्वस्ती का मतल चिन्तन अनुताब का मतलब हो जागा किसी घटना या बात के बाद का दुख टूहर का मतलब हो जागा कानों के भीतर के हिसे आई होप आपको यह वीडियू अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए गाई हमारे चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आप लोग तैयारी एकजाम के 12th ग्रूप जोइन नहीं के हैं, तो जोइन कर लीजेगा यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो मिलते हैं किसे नेक्ट तान्स पर वाचिं दिस वीडियो